नमस्कार मित्रों, हमारे YouTube चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम एक बार फिर से उपस्थित हैं एक नई वीडियो के साथ। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं रीजनिंग टॉपिक के अंतर्गत कैलेंडर संबंधी अति महत्वपूर्ण प्रश्न, जिनमें हम आज आपको किसी भी तारीख का दिन निकालना सिखाएंगे, वो भी बिल्कुल आसान ट्रिक द्वारा। अतः वीडियो को अंत तक देखें। मित्रों, इस प्रकार के प्रश्न समीक्षा अधिकारी परीक्षा, संघ लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं व अन्य कई परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। यदि आप आज की वीडियो को पूरा देखते हैं तो इस टॉपिक को बड़ी आसानी से तैयार कर सकते हैं। किंतु आगे बढ़ने से पहले हम निवेदन करते हैं कि यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया वीडियो के नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके चैनल सब्सक्राइब कर लें तथा बराबर में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारी वीडियो अपलोड होते ही आपको सूचना मिल जाया करे। चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक रीजनिंग की तैयारी। तो मित्रों, रीजनिंग पार्ट वन में आज का टॉपिक है कैलेंडर सम्बन्धी प्रश्न। इस प्रकार के प्रश्न आमतौर पर लगभग सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो आ, मैं आज आपको किसी भी तारीख का दिन निकालना बताऊंगा। तो मित्रों, किसी भी तारीख का दिन निकालना बहुत आसान है। तारीख चाहे कितनी भी पुरानी हो या आगे की क्यों ना हो, हम उसको बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। किंतु उससे पहले हमें कुछ चीज़ों के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा साधारण वर्ष और लीप वर्ष के बारे में। तो मित्रों, साधारण वर्ष जैसे आप लोग जानते ही हैं, साधारण वर्ष तीन सौ पैंसठ दिन का होता है और लीप वर्ष में तीन सौ छियासठ दिन होते हैं। लीप वर्ष में एक दिन अधिक होता है। तो मित्रों, ये मैं आपको बताना चाहूँगा कि लीप वर्ष में एक दिन अधिक क्यों होता है। इसका कारण ये है, जैसे आप जानते हैं पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में जो समय लगता है वो तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट और साढ़े सैंतालीस सेकंड लगते हैं। तो पाँच घंटे अड़तालीस मिनट और साढ़े सैंतालीस सेकंड को लगभग हम छः घंटे मान सकते हैं, जो कि एक वर्ष में होते हैं। तो मित्रों, अगर हम बात करें चार वर्षों की तो छः चौक चौबीस, चौबीस घंटे हो जाते हैं, मतलब एक दिन के बराबर होता है। तो चार वर्ष के अंतराल पर लीप वर्ष आता है, जिसमें एक दिन अधिक हो जाता है। तो मित्रों, ये तो लीप वर्ष की बात हो गई। अब मैं आपको बताना चाहूँगा साधारण वर्ष कौन से होते हैं। तो मित्रों, जो हमें दिया गया वर्ष होगा, यदि वह वर्ष चार से पूरा विभाजित ना हो तो वो साधारण वर्ष होगा, क्योंकि चार वर्ष बाद तो लीप वर्ष हो जाता है। जैसे उदाहरण के तौर पर मैं आपको बताना चाहूँगा मित्रों, जैसे हम ये उदाहरण लेते हैं, ये उदाहरण लिया हमने उन्नीस सौ सत्तावन, सॉरी उन्नीस सौ सत्तानवे और उन्नीस सौ निन्यानवे, ठीक है मित्रों। तो आप अगर यहाँ पर उन्नीस सौ सत्तानवे को चार से डिवाइड करते हैं तो चार से पूर्ण विभाजित नहीं होता। इसी प्रकार मित्रों, अगर आप 1999 को चार से विभाजित करते हैं तो भी यह चार से विभाजित नहीं होता। इसका मतलब क्या हुआ मित्रों? इसका मतलब ये हुआ कि ये साधारण वर्ष है। इसी प्रकार अब हम बात करते हैं लीप वर्ष की। तो लीप वर्ष कौन कौन से होते हैं? यदि दिया गया वर्ष चार से पूर्ण विभाजित हो जाए तो वह वर्ष लीप वर्ष होता है, जैसे उन्नीस सौ बावन और 2016। मित्रों, मैंने जैसे अभी आपको साधारण वर्ष के बारे में बताया था, उसी प्रकार यहाँ पर लीप वर्ष को देखते हैं कि ये उन्नीस सौ बावन को हमने चार से भाग किया, आया चार सौ अठासी, पूर्णतः भाग हो गया, और यहाँ दो हज़ार सोलह बटे चार पाँच सौ चार आया, ये भी पूर्णतः विभाजित हो गया। ठीक है मित्रों, तो ये हमारा लीप वर्ष हो गया है। ठीक है, अब हम बात करते हैं शताब्दी साधारण वर्ष की। यदि दिया गया वर्ष शत, शताब्दी वर्ष होगा यानी सौ के गुणज वाला होगा तो वो चार से पूरा विभाजित नहीं होगा। यानी जो वर्ड, जो शब्द हमें दिया होगा, जो संख्या हमें दी होगी वर्ष की, जैसे तेरह सौ, इक्कीस सौ, ये शताब्दी साधारण वर्ष होंगे, क्योंकि हम देख रहे हैं यहाँ पर मित्रों तेरह सौ अगर हमने उदाहरण लिया, तेरह सौ को अगर हम चार से डिवाइड, सॉरी चार सौ से डिवाइड करते हैं तो ये पूर्णतः विभाजित नहीं होता। इसी प्रकार इक्कीस सौ को अगर हम डिवाइड करते हैं चार सौ से तो ये चार सौ से पूर्ण विभाजित नहीं होता है, है ना। अब आगे चलते हैं मित्रों शताब्दी लीप वर्ष की ओर। तो ये जानना भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। यदि दिया गया वर्ष 400 से पूरा विभाजित हो जाए तो वह शताब्दी लीप वर्ष होता है, जैसे 1600, 3200। मित्रों अभी मैंने आपको बताया था कि जैसे ये 1600 को 400 से विभाजित किया तो ये 400 से पूर्णतः विभाजित होता है, ऐसी 3200 भी 400 से पूर्णतः विभाजित हो जाता है, तो ये दोनों शताब्दी लीप वर्ष होंगे। ठीक है मित्रों, आगे चलते हैं। अब मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे हम जानते ही हैं कि किसी महीने में 31, किसी में 30 दिन होते हैं, फरवरी में 28 या 29 दिन होते हैं, तो इनको याद करने का क्या तरीका है, क्योंकि आमतौर पर हम लोग भूल जाते हैं कि किसमें कितने महीने में कितने दिन होते हैं। तो मैं आपको इसका एक ट्रिक बता रहा हूँ। वर्ष के महीनों में दिनों की संख्या याद आप बड़ी आसानी से कर पाएंगे। जैसे अप्रैल, जून, सितंबर, नवंबर, कौन से तीन चार मैंने आपको बताए, अप्रैल, जून, सितंबर, नवंबर, तीसा, तीसा मीन्स तीस दिन, बाकी सब इकतीस सा, यानी बाकी सब में इकतीस दिन हो गए केवल फरवरी को छोड़कर। तो साधारण वर्ष की फरवरी अट्ठाईस दिन की और लीप वर्ष की फरवरी उनतीस दिन की हो जाएगी मित्रों। तो मैं आपको जैसे बताना चाहूँगा, देखिए यहाँ पर आप, जैसे हमने ये जनवरी लिखा, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, ठीक है मित्रों। तो मैंने ये आपको बताया। तो आप देख रहे हैं, जैसे यहाँ पर देख रहे हैं, मैंने आपको बताया था कौन कौन से बताए थे मित्रों, तीसरा वाले अप्रैल जून, अप्रैल जून सितंबर नवंबर, अप्रैल जून सितंबर नवंबर, ये तीस के मैंने बताए। तो मैंने इसके नीचे तीस तीस लिख दिया, फरवरी छोड़कर बाकी सब में इकतीस लिख दिया। तो ये एक बहुत आसान तरीका हो गया। अब फरवरी अट्ठाईस या उनतीस की हो जाएगी, जिसे आप यहाँ देख पा रहे हैं, ठीक है मित्रों, ठीक है, है ना। और यहाँ पर अप्रैल जून सितंबर और नवंबर, तो ये वाले मित्रों कितने के हो गए, तीस तीस के हो गए हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, अब विषम दिनों की बात करते हैं जरा। विषम दिन, तो मित्रों आप जानते हैं सप्ताह में सात दिन होते हैं, ठीक है। तो एक माह में दिन कौन कितने होते हैं, अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस के हिसाब से। अट्ठाईस उनतीस आप फरवरी में मान लीजिए और तीस इकतीस बाकी और महीनों में, ठीक है। तो कुल दिनों की संख्या को सात से भाग देने पर जो हमें शेष प्राप्त होता है वह संख्या विषम दिन की संख्या होती है। जैसे जनवरी, जनवरी में कितने दिन होते हैं मित्रों, इकतीस दिन होते हैं। तो हमने सात से इकतीस को भाग किया, देखिए मैं आपको बता रहा हूँ करके, जब हम यहाँ पर ये सात से भाग करते हैं इकतीस को, सात चौक अट्ठाईस, कितना आया, तीन दिन। तो तीन इसमें विषम दिन हो जाएंगे, तीन क्या हो गए, विषम दिन हो गए, ठीक है मित्रों, ठीक है। तो जनवरी में विषम दिनों की संख्या कितनी हो गई, तीन हो गई है, ठीक है। इसके मैं आगे चलता हूँ। अब मैं आपको बताता हूँ एक वर्ष में कितने विषम दिन होंगे, ठीक है मित्रों। अब साधारण वर्ष की बात करते हैं। साधारण वर्ष में हमारे पास तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, ठीक है। तो हमने इसको सात से भाग किया, ठीक है मित्रों। देखो मैं आपको भाग करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। ये हमारा सात, सात से हमने तीन सौ पैंसठ को भाग की तो सात पंजे पैंतीस, ठीक है। कितना बचेगा, एक बचेगा, यहाँ पाँच उतार लेंगे। उसके बाद सात दूनी चौदह, तो ये एक क्या बचा मित्रों, ये एक हमारा क्या हो गया, विषम दिन हो गया, ठीक है। तो एक साधारण वर्ष में हमारे पास विषम दिनों की संख्या एक दिन। एक लीप वर्ष में दिनों की संख्या निकालने के लिए तो एक लीप वर्ष में दिन कितने होते हैं, तीन सौ छियासठ। तो हम विषम दिन अगर निकालना चाहें तो सेम जैसे अभी हमने भाग किया था, तो मित्रों मैं आपको भाग करके दिखा देता हूँ। मैं आपको भाग करके दिखा रहा हूँ, देखिए <clears throat> सात पंजे पैंतीस, ये हो गया भाग यहाँ पर, और एक बच्चा छः उतार लिया, उसके बाद सात दूनी चौदह, ठीक है। तो ये दो कितना आ गया मित्रों, ये दो दिन जो आ गए हमारे पास, ये क्या आ जाएंगे, ये दो दिन आ जाएंगे विषम दिन। अतः लीप वर्ष में <coughs> लीप वर्ष में जो विषम दिन है उनकी संख्या दो हो जाएगी। ठीक है मित्रों, अब आगे चलते हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा एक बात और, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। विषम दिनों की अधिकतम संख्या केवल छः ही हो सकती है, चाहे वो लीप ईयर हो या फिर साधारण वर्ष हो। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब मैं आपको बता रहा हूँ शेषफल के आधार पर दिन दिन ज्ञात करना। विषम दिनों की संख्या हमें निकालनी है शेषफल के आधार पर। तो मैं आपको बता रहा हूँ मित्रों क्या होता है। जैसे अभी मैंने आपको भाग करके बताया, सेम इसी तरह से अगर हमारा शेषफल जीरो एक दो तीन चार पाँच छः बचता है तो उसमें हमारा वो दिन कौन सा होगा। तो मित्रों मैं यहाँ पर एक आपको दिखा रहा हूँ कि ये हमने एक सर्किल बनाया हुआ है। ये हमारा एक सर्किल है जिसमें यहाँ पर मैंने जीरो एक पर जीरो पर संडे मंडे, एक पे दो, तीन पे वेडनेसडे, चार पे थर्सडे, पाँच पे फ्राइडे और छः पे सैटरडे लगाया है। ठीक है मित्रों, तो आप ये देखिएगा कि इस हिसाब से हमारा जितना भी शेषफल आएगा उस हिसाब से ये हमारे विषम दिन हो जाएंगे। इसका मतलब ये हुआ शेषफल जीरो है तो रविवार होगा। आप ये मान के चलें, आप ये बिल्कुल साइक्लिक ऑर्डर लेंगे और साइक्लिक ऑर्डर में जीरो पे आप रविवार को प्रदर्शित करेंगे। इसके बाद जो लगातार कंटिन्यूअस हमारे दिन होते हैं उनको आप एक दो तीन चार पाँच छः नंबर पर लिख लीजिएगा। ठीक है, तो इसी प्रकार जीरो वाला रविवार, एक सोमवार, दो मंगलवार, तीन बुधवार, चार बृहस्पतिवार, पाँच शुक्रवार और छः शनिवार हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं नए टॉपिक पर। अब हमारे पास दिए गए वर्षों में लीप वर्षों की संख्या ज्ञात करनी है मित्रों। ठीक है, और साधारण वर्षों की संख्या ज्ञात करनी है। ठीक है, <clears throat> तो मैं आपको बता रहा हूँ <clears throat> कि हमारे पास जो दिए गए वर्ष होंगे, जैसे सपोज कीजिए हमें इक्यावन वर्ष दिए हैं, ठीक है, तो हम क्या करें, उसमें हमें पूछा है कि कितने इसमें लीप वर्ष होंगे और इसमें कितने साधारण वर्ष होंगे। तो मान लीजिए मैं आपको उदाहरण के तौर पर लेके बताता हूँ। तो हमें दिए गए वर्षों की संख्या को चार से भाग देने पर भागफल की संख्या जो होती है वो लीप वर्ष की संख्या होती है। ठीक है मित्रों, आप दोबारा सुन लीजिएगा। जब हम किसी दिए हुए वर्षों की संख्या को चार से भाग देते हैं तो जो वो भागफल आता है वो लीप वर्ष की संख्या होती है। जैसे हमारा सवाल है, ये देखिए, इक्यावन वर्षों में इक्यावन वर्षों में कितने साधारण वर्ष होंगे। ठीक है मित्रों, तो ये मैं आपको बताता हूँ। चलिए इक्यावन वर्ष है, ठीक है। अब इक्यावन वर्ष के लिए इसको हम चार से भाग दे रहे हैं इक्यावन को, ठीक है। यहाँ पर हम चार से इक्यावन को भाग दे रहे हैं, तो ये चार एकम चार, एक और एक, चार दूनी आठ, ठीक है। कितना कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा बारह।
ठीक है, ये बारह आ गया, ठीक है। तो इक्यावन वर्षों में लीप वर्षों की संख्या कितनी हो गई? बारह, ठीक। तो टोटल हमारे पास कितने वर्ष थे? इक्यावन थे। तो इक्यावन में से हमने बारह घटा दिया, कितना आ गया? उनतालीस। और ये उनतालीस क्या हो जाएंगे? साधारण वर्षों की संख्या हो जाएगा मित्रों, ठीक है। चलिए अब दिए गए वर्षों में हम विषम दिन ज्ञात करते हैं। दिए गए वर्षों में, वर्षों की संख्या में नहीं, वर्षों में, ठीक है। जैसे इक्यावन वर्ष है तो अभी मैंने आपको उदाहरण के तौर पर बताया था कि कितने लीप वर्ष होंगे, कितने साधारण वर्ष होंगे, वहाँ तक तो हमको करना ही होगा। अब इसमें विषम दिनों की संख्या हम ज्ञात कर रहे हैं, ठीक है। अभी <clears throat> देखते हैं। तो मित्रों आपने अभी मैंने बताया था आपको लीप वर्ष और साधारण वर्ष निकालना, तो इसी प्रकार मैं आपको बारह वर्ष ये बता रहा हूँ। इक्यावन वर्ष में बारह तो हमारे लीप वर्ष हो गए और उनतालीस साधारण वर्ष हो गए। अब एक साधारण वर्ष में अभी मैंने पीछे निकाल के दिखाया था आपको, हल करके दिखाया था कि एक साधारण वर्ष में विषम दिन कितने होते हैं, एक, और एक लीप वर्ष में कितने विषम दिन होते हैं, दो। तो ये बारह लीप वर्ष हैं तो बारह दूनी चौबीस विषम दिन हो गए। ये उनतालीस साधारण वर्ष है तो उनतालीस गुणा एक विषम दिन हो गए, ठीक है। इतना समझ रहे हैं ना आप। चलिए अब हम थोड़ा आगे चलते हैं। अब ये देखिएगा कि हम ये जो चौबीस आ गए हैं, ठीक है, इन चौबीस को सात से भाग करेंगे और यहाँ पे उनतालीस आया था, इस उनतालीस को सात से भाग करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कितने कितने दिन हो जाएंगे शेष बचेंगे, देखिए आप यहाँ कितने शेष बचे, तीन शेष बचा, और यहाँ कितना शेष बचा, यहाँ चार शेष बचा, ठीक है। तो कुल इनको जोड़ लीजिएगा, जोड़ने पे हमें क्या प्राप्त होगा, कितने शेष हो जाएंगे हमारे पास, वो देखो कुल शेष हमारे पास कितने हो गए मित्रों, तीन प्लस चार बराबर सात। तो विषम दिनों की अधिकतम संख्या होती है हमारे पास छः, कितनी होती है, छः होती है, ठीक है। तो आप एक काम कीजिएगा, तो ये जो हमारा सात आया, ये वाला, ये वाला जो सात आया, इस सात को फिर से हम सात से भाग कर देंगे, क्योंकि एक वन वीक में जो दिनों की संख्या होती है वो सात होती है। तो सात से सात को भाग किया, पूरा पूरा एक बार चला गया, कितना शेष आया मित्रों यहाँ पर, जीरो। तो इक्यावन वर्षों में जो दिनों की संख्या होगी वो कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। इक्यावन वर्षों में विषम दिनों की संख्या जीरो हो जाएगी। एक उदाहरण और लेते हैं हम, जैसे सैंतालीस वर्ष। तो मित्रों बिल्कुल सेम प्रोसीजर है, सैंतालीस वर्षों में हमें विषम दिनों की संख्या निकालनी है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये चार से हमने भाग किया, सैंतालीस को ग्यारह आया और बचा तीन शेष, ठीक है। तो हमारे पास ग्यारह तो पूरा पूरा वर्ष हो गया जो भागफल है, तो वो लीप वर्ष हो गए। तो सैंतालीस वर्ष में लीप वर्षों की संख्या ग्यारह और सैंतालीस वर्ष में साधारण वर्ष हो गए सैंतालीस माइनस ग्यारह यानी कि छत्तीस, ठीक है, है ना। अब ये आपको समझ में आ गया। अब यहाँ पर आ जाइए, तो मैंने जैसे अभी आपको पहले बता चुका हूँ कि लीप वर्ष में और साधारण वर्ष में कितने कितने विषम दिन होते हैं। तो छत्तीस गुणा एक छत्तीस विषम दिन और ग्यारह दूनी बाईस, ये विषम दिन हो गए, ठीक है। तो यहाँ पर छत्तीस आ गया, तो यहाँ छत्तीस को सात से भाग करेंगे, कितना शेष, एक शेष। और यहाँ बाईस को सात से हम सात से हम बाईस को भाग कर रहे हैं, कितना शेष, एक शेष। तो कुल शेष कितना हो गया दोस्तों, कितना हो जाएगा बताइए, ये हो गया कुल शेष हो गया वन प्लस वन टू, यानी सैंतालीस वर्षों में कितनी संख्या आ गई, दो हो गई, यानी सैंतालीस वर्षों में विषम दिनों की संख्या दो हो जाएगी। चलिए आगे चलते हैं। थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूँगा कि प्रमुख शताब्दियों में विषम दिन कितने होते हैं। प्रमुख शताब्दी जैसे सौ का गुणा जो भी मान लीजिए, जैसे आप मान लीजिए सौ वर्ष में तो ये पाँच दिन होते हैं सौ वर्ष में, है ना। सौ वर्ष में जो हमारे पास विषम दिन वे पाँच हैं, ठीक है। दो सौ में तीन है, है ना, और तीन सौ में एक है, चार सौ में ये जीरो है। तो चार सौ वर्ष के बाद जो विषम दिन होते हैं वो जीरो होते हैं। और चार सौ के सभी गुणजों में यानी मल्टीपल में विषम संख्या के विषम जो दिन होते हैं उनकी संख्या कितनी हो जाती है, जीरो हो जाती है। यानी चार सौ, आठ सौ, बारह सौ, सोलह सौ, इस तरह से जितने भी चार सौ के गुणज होंगे उसमें विषम दिनों की संख्या जीरो हो जाएगी, ठीक है। अब मैं आपको किसी भी, अब तक आपने जितना सीखा है उसके आधार पर मैं अब आपको बताऊंगा कि किसी तरह हम किसी भी डेट की दिन कैसे निकाल लेंगे बहुत ही आसानी से। देखो मित्रों, मैं बता रहा हूँ। अब हमारे पास एग्जाम्पल है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा दिन था, ठीक है, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा दिन था, ठीक है। इसका सोल्यूशन देख रहे हैं, हमने लिख लिया पंद्रह आठ उन्नीस सौ सैंतालीस, ठीक है। जरा देखिएगा आप, ये देखिए उन्नीस सौ सैंतालीस पंद्रह अगस्त है, इसका मतलब क्या हुआ, उन्नीस सौ छियालीस का वर्ष पूरा हो चुका है और उन्नीस सौ सैंतालीस में एक जनवरी से लेकर पंद्रह अगस्त तक का समय और ज़्यादा है। तो अब हम पहले क्या करेंगे, ये हमारे पास ये उन्नीस सौ छियालीस है, इसको दो भाग में तोड़ लेंगे। उन्नीस सौ छियालीस का मतलब हो गया उन्नीस सौ और छियालीस, ठीक है, ठीक है मित्रों। या ये देखिएगा, अब मैं आपको आगे बता रहा हूँ। अब हमने इसको उन्नीस सौ में और छियालीस में तोड़ लिया। उन्नीस सौ को हमने सोलह सौ में और तीन सौ में तोड़ लिया। तो मैंने भी बताया था चार सौ के जितने भी गुणन हो गए उसमें विषम दोनों की संख्या जीरो हो जाएगी। तो ये सोलह सौ में कितने हो गए, जीरो विषम दिन। तीन सौ में मैंने आपको अभी बताया था कितने विषम दिन, एक विषम दिन, ठीक है। तो अब छियालीस, छियालीस को देखो जरा, छियालीस में क्या होगा, ठीक है। <clears throat> छियालीस में मैंने क्या काम किया, छियालीस को चार से भाग किया, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे, ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर हमने ये भाग किया है छियालीस को, तो ग्यारह बार पूरा कट गया, तो ग्यारह तो उसमें हो गए लीप वर्ष, ये ग्यारह लीप वर्ष हो गए, ठीक है मित्रों, ठीक है। और छियालीस में से ग्यारह घटाए तो पैंतीस हो गए हमारे पास साधारण वर्ष, ठीक हो गए। तो छियालीस को हमने इस तरह से तोड़ लिया। तो छियालीस को जब हम इस तरह से तोड़ते हैं तो हमारे पास कितना कितना आ जाता है, तो पैंतीस तो साधारण वर्ष आ जाते हैं और ग्यारह लीप वर्ष आ जाते हैं। ठीक है, अब हम इसको सात से भाग देने वाले हैं। देखिए मित्रों, जब हम पैंतीस को सात से भाग देते हैं तो यहाँ देख रहे हैं आप सात पंजे पैंतीस पूरा पूरा कट गया, जीरो विषम आ गया, और यहाँ बाईस को भाग कर रहे हैं सात से तो एक विषम आ गया। ठीक है ना, क्लियर हो गया ना अब आपको। चलिए अब इसके आगे की मैं आपको प्रोसीजर बताता हूँ। ठीक है, यहाँ देखिए अब हम 1946 कंप्लीट कर चुके हैं। हमें 1946 के कौन-कौन से विषम दिन मिल गए, यहाँ पर हमें मिल गई ये जीरो, ये एक, वो जीरो और ये एक, ये हमें मिल गए 1946 पूरा होने के विषम दिन। अब हम उन्नीस सौ सैंतालीस की बात करते हैं। तो आप देखिए जनवरी में कितने दिन, इकतीस, मार्च, मई, जुलाई, इनके इकतीस दिन होते हैं। ठीक है, तो इकतीस दिनों के हमारे पास कितने होते हैं विषम दिन, तीन तीन होते हैं, तो तीन चौक बारह, तीन प्लस तीन प्लस ऐसे ही फर, फरवरी के कितने विषम दिन, अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस, यानी जीरो विषम दिन। ठीक हो गया ना, तो फरवरी के जीरो विषम दिन हो गए। अब हमारे पास कौन से महीने बचे, अप्रैल जून के विषम दिन, तो मैंने बताया तीस जिसमें दिन होते हैं उसके विषम दिन कितने हो गए, दो होते हैं, तो ये दो प्लस दो कितने हो गए, चार हो गए। और अगस्त, अगस्त के हो गए हमारे पास पंद्रह अगस्त, यानी पंद्रह दिन, अगस्त के पंद्रह दिन, सात दूनी चौदह, तो एक बचेगा तो एक विषम दिन आ जाएगा। ठीक हो गया। तो अब आप ये देखिए, मैं आपको बताना चाह रहा था कि हमारे पर कुल कितने विषम दिन हो जाएंगे। ठीक है मित्रों, यहाँ देखिए मैं आपको ये दिखाता हूँ। ठीक है, यहाँ देखिए, तो ये हमारे पास बारह तो हो गए ये वाले, ये बारह हो गए। ठीक है, देख पा रहे हैं ना आप लोग, है ना, बारह हो गए ये वाले, और इसके बाद चार हो गए ये वाले। देखो आप ये चार देख पा रहे हैं, ठीक है, और एक ये देख पा रहे हैं, तो हम सब इसको जोड़ लेंगे, कितने हो जाएंगे, जनवरी से अगस्त तक तक के कितने हो जाएंगे, सत्रह हो गए। ठीक है, अब हम इन सत्रह को क्या करेंगे, हम सत्रह को सात से भाग करेंगे। यहाँ देख पा रहे हैं आप, सत्रह को हमने सात से भाग किया, सात दूनी चौदह, तीन विषम, कितना आ गए, तीन विषम। अब तीन तो इन महीने को आ गए, यानी उन्नीस सौ सैंतालीस के जो हमारे पास पंद्रह अगस्त तक के दिन थे वो कितने आ गए हैं, तीन आ गए हैं। ठीक है, अब जरा हमने उन्नीस सौ छियालीस के भी निकाले थे ना, उन्नीस सौ छियालीस के आपको मैं दिखा दिखा दे रहा हूँ, जीरो एक, ठीक है, जीरो एक, कितने हैं, दो हो गई है, क्योंकि जीरो जीरो तो कोई मीनिंग नहीं है। तो जो हमारे पास एक और एक दो दो हो गए एक तरह से देखा जाए तो। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा, देखिए मित्रों, यहाँ पर देखिए, हैं, मैं ये दिखा रहा हूँ आपको, ज़ीरो एक ज़ीरो एक तो वो वाले हो गए और तीन ये वाले, जो तीन थे, तीन ये वाले हो गए, ठीक है। तो टोटल कितने दिन हो गए? पाँच विषम दिन हो गए, ठीक है। पाँच विषम दिन होने के बाद अब इसको आगे का प्रोसेस देखिएगा। मैंने आपको जो सर्किल पे बताया था कि ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे संडे को, उसके बाद one two three four five six तक हम Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday लिखेंगे। अब आप यहाँ देख रहे हैं पाँच पर क्या है, ठीक है, देख पा रहे हैं ना आप, ठीक है। यहाँ देखिएगा, ये देखिए पाँच पे हमारा क्या आ रहा है, फ्राइडे आ रहा है, ठीक है। तो ये पाँच पे फ्राइडे है, इसका मतलब क्या होगा, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को शुक्र होगा। पाँच विषम पाँच विषम दिन पर हमारा क्या आ रहा है, पाँच विषम दिन पर आ रहा है शुक्रवार, इसलिए पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को क्या था, शुक्रवार था, ठीक है मित्रों। तो मुझे उम्मीद है कि आपको अब कोई भी परेशानी नहीं होगी, आप किसी भी दी हुई तारीख का दिन निकाल सकते हैं, चाहे वो पुरानी तारीख हो चाहे आगे आने वाली तारीख हो। यदि आपको कोई इसमें कंफ्यूजन है, कोई चीज़ समझ नहीं आई, कोई स्टेप समझ नहीं आया, तो आप मुझे कमेंट के माध्यम से बताइएगा, या आपको किसी पर्टिकुलर संख्या जो उस तारीख है उस तारीख का कोई दिन नहीं निकल पा रहा है तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आपको अगली वीडियो में उसका सॉल्यूशन दे दूंगा, ठीक है। आप हमारे जो हमारा संस्थान का व्हाट्सएप नंबर है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उस पर व्हाट्सअप कर सकते हैं और आपने जो भी आपकी प्रॉब्लम्स हो वहाँ पर हमसे डिस्कस कर सकते हैं। चलिए मित्रों, एक नए टॉपिक के साथ अगले वीडियो में मिलते हैं, ठीक है। तैयारी करते रहिएगा और हम आपको इसी प्रकार वीडियो उपलब्ध कराते रहेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।